हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है टारगेटपुर में। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे झारखंड जीके का एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है कला संस्कृति, और कला संस्कृति के अंतर्गत हम लोग देखेंगे वास्तुकला। इस टॉपिक से 50 एमसीक्यू को देखेंगे जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि आप इस चैनल में नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करना नहीं भूलें। टेलीग्राम में ऐड नहीं तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप लोग टेलीग्राम में अवश्य ऐड हो जाए। क्वेश्चन को शुरू करने से पहले आप सभी को बता दें, अभी तक आप लोग टारगेटपुर का एप्लीकेशन नहीं डाउनलोड किए तो जरूर डाउनलोड कर लें, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस एप्लीकेशन में जेएसएससी के सभी वैकेंसी का खोरठा क्लास मिल जाएगा, चाहे वो Jssc CGL हो, Jssc CGL टेक्निकल हो, एग्रीकल्चर का हो, एलडीसी हो, एक्साइज हो, सभी वैकेंसी का खोरठा क्लास इस एप्लीकेशन में उपलब्ध है। इस एप्लीकेशन में Jssc cgl khortha का दो टेस्ट चल रहा है, एक है चैप्टर वाइज टेस्ट सीरीज और दूसरा है full length test series. Chapter wise में आपको हर एक चैप्टर का टेस्ट मिलेगा और फुल लेंथ में आपको 15 फुल लेंथ टेस्ट मिलेगा। साथ ही यदि आप लोग टेस्ट नहीं देना चाहते हैं तो एमसीक्यू का पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं, पीडीएफ को प्रिंट आउट करके उसका प्रैक्टिस कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन में कंप्यूटर का भी नोट्स उपलब्ध थी। Paper three JSSC CGL paper three का 25 प्रैक्टिस सेट मिल जाएगा। आप एवरी डे, आप प्रतिदिन एक से दो सेट सॉल्व करके अपना तैयारी स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। साथ ही झारखंड जीके का नोट्स, जेएसएससी के सभी वैकेंसी के लिए झारखंड जीके का नोट्स और झारखंड जीके का स्पेशल टेस्ट सीरीज भी इस एप्लीकेशन में उपलब्ध है। अधिक जानकारी के लिए इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, 9142943957, 9142943957। अब हम लोग क्वेश्चन को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न देखिए, निम्न में किस नदी के तट पर पलामू किला स्थित है? तो इनमें से किस नदी के तट पर पलामू किला अवस्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा औरंगा नदी। कौन सा नदी? औरंगा नदी। और पलामू किला, देखिए पलामू किला में दो किला है, एक नया किला और एक पुराना किला। आगे हम लोग क्वेश्चन में देखते हैं। देखिए पलामू किला जो है पलामू में न होकर कहाँ है? लातेहार में है। इसका आंसर हो जाएगा लातेहार। थ्री में देखिए, पलामू किला का निर्माण किस वंश के शासकों के द्वारा किया गया था? तो पलामू किला का जो निर्माण हुआ है चेरोवंशी शासकों के द्वारा हुआ है। याद रखिएगा, चेरोवंशी शासक। देखिए पलामू किला में कुल कितने किले हैं? तो इसका आंसर होगा दो। कौन कौन? एक नया किला है पलामू का नया किला और पलामू का पुराना किला, ओल्ड किला। आगे हम लोग देखते हैं। देखिए पलामू किले में अवस्थित पुराने किले का निर्माण किस शासक ने कराया था? ये जो क्वेश्चन है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, तो इसका आंसर हो जाएगा प्रताप राय। किसने कराया था? प्रताप राय। सिक्स में देखिए, पलामू किले में स्थित नए किले का निर्माण किस शासक ने कराया था? तो जो नया किला है उसका निर्माण मेदिनी राय, और पुराना किला याद रखिएगा पी से पुराना और पी से प्रताप राय, और नए किले का जो निर्माण कराया मेदिनी राय। मेदिनी राय औरंगजेब के समकालीन था।
सेवन में देखिए, अपने स्थापत्य शैली के लिए प्रसिद्ध नागपुरी दरवाज़ा, देखिए नागपुरी दरवाज़ा इनमें से किस किले में लगा हुआ है? तो अभी बताएं कि दो किला, एक पुराना किला और एक नया किला। तो जो नया किला है मेदिनी राय ने जिसका निर्माण कराया है, इस किले में नागपुरी दरवाज़ा लगाया गया है। आगे हम लोग देखते हैं, चेरोवंशी शासक भागवत राय के लेखापाल जाज दास द्वारा निर्मित नारायणपुर का किला झारखंड के किस जिले में अवस्थित है? यहाँ पर देखिए दो क्वेश्चन बन जा रहा है, एक तो कि नारायणपुर का किला कहाँ पर है और दूसरा नारायणपुर किला का निर्माण किसने कराया है। तो चेरोवंशी शासक भगवत राय के लेखापाल जाज दास के द्वारा निर्मित है। तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा लातेहार। क्या हो जाएगा? लातेहार। देखिए आगे क्वेश्चन नंबर नाइन, चेरोवंशी शासक गोपाल राय के द्वारा निर्मित शाहपुर किला झारखंड के किस जिले में अवस्थित है? तो गोपाल राय के द्वारा बनाया गया शाहपुर किला झारखंड के किस राज्य में अवस्थित है? इसका आंसर हो जाएगा पलामू में। दस नंबर देखिए, विश्रामपुर का किला झारखंड के किस जिले में अवस्थित है? तो विश्रामपुर का किला झारखंड के पलामू जिले में अवस्थित है। याद रखना है कहाँ है? पलामू में। देखिए रोहिलो का किला जिसका निर्माण रोहिला का जो सरदार था मुजफ्फर खां उसने कराया था, कहाँ अवस्थित है? तो रोहिलो का किला पलामू में है। याद रखना है कहाँ है? पलामू में। देखिए चेरो राजा के राजपूत दीवान पूरन मल के द्वारा निर्मित चैनपुर का किला कहाँ अवस्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा पलामू। कहाँ अवस्थित है? पलामू में अवस्थित है। देखिए बंगाल का प्रवेश द्वार के नाम से प्रसिद्ध तेलियागढ़ का किला किस जिले में अवस्थित है? तो तेलियागढ़ का किला कहाँ है? राजमहल की पहाड़ियों में। याद रखना कहाँ है? राजमहल के पहाड़ियों में। तो यहाँ पर पूछा गया किस जिले में है, तो ये जिला हो जाएगा साहेबगंज। क्या हो जाएगा? साहेबगंज। कुंडा का किला कहाँ अवस्थित है? तो कुंडा का किला प्रीवियस ईयर क्वेश्चन याद रखना है, तो कुंडा का किला चतरा में है। पंचकोट का किला जिसका निर्माण गोवंशी नरेश गोमुखी के द्वारा कराया गया था, कहाँ अवस्थित है? तो पंचकोट का किला कहाँ है? तो इसका आंसर हो जाएगा धनबाद। कहाँ है? धनबाद में अवस्थित है। आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह, रामगढ़ में अवस्थित रामगढ़ रामगढ़ का किला, रामगढ़ में अवस्थित रामगढ़ किले का निर्माण किस शासक के द्वारा कराया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा सबल राय। क्या हो जाएगा? रामगढ़ का एक राजा था सबल राय, उसके द्वारा रामगढ़ किले का निर्माण कराया गया था। देखिए बादाम का किला जिसका निर्माण रामगढ़ नरेश हेमंत सिंह ने कराया था, कहाँ अवस्थित है? तो बादाम का किला देखिए हजारीबाग में। याद रखना कहाँ है? हजारीबाग में। बादाम का किला और पद्मा का किला, दो क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बना हुआ है, तो याद रखना है बादाम का किला कहाँ है? हजारीबाग। पद्मा का किला जो हजारीबाग में अवस्थित है, याद रखना ये भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। पद्मा का किला जो हजारीबाग में अवस्थित है, जहां वर्तमान में पुलिस प्रशिक्षण केंद्र है, किस राष्ट्रीय राजमार्ग में स्थित है? किस एनएच में स्थित है? याद रखना है, इसका आंसर हो जाएगा एन एच थर्टी थ्री। क्या हो जाएगा? नेशनल हाईवे तैंतीस में है।
आगे हम लोग देखिए उन्नीस में है, निम्न में कौन सा कथन सत्य है? इनमें से कौन सा कथन सत्य है? नवरत्नगढ़ या दोईसागढ़ का किला गुमला में अवस्थित है, बिल्कुल सही है। इस किला का निर्माण दुर्जन साल ने कराया था, बिल्कुल सही है। यह किला पंच पंचमंजिला था, ये भी सही है। इनमें से सभी कथन सत्य है। बीस में देखिए, नागफेनी का राजभवन झारखंड के किस जिले में अवस्थित है? तो नागफेनी का जो राजभवन है झारखंड के गुमला जिले में अवस्थित है। कहाँ है? गुमला जिला। देखिए तिलमी का किला कहाँ अवस्थित है? तो तिलमी का किला याद रखना है खुट्टी में है। क्या आंसर हो जाएगा? खुट्टी। आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस, नागवंशी शासक यदुनाथ शाह के द्वारा निर्मित पालकोट राजमहल झारखंड में कहाँ अवस्थित है? तो पालकोट राजमहल रांची में है। कहाँ पर है? रांची में है। अदुनाथ शाह यानी कि ये नागवंशी शासक अदुनाथ शाह के द्वारा निर्मित पालकोट किला झारखंड के रांची में अवस्थित है। आगे हम लोग देखते हैं केसनागढ़ का किला कहाँ अवस्थित है? तो केसनागढ़ का किला पश्चिमी सिंहभूम, इसका आंसर हो जाएगा पश्चिमी सिंहभूम में है। चौबीस में देखिए जगन्नाथपुर का किला कहाँ अवस्थित है? तो जगन्नाथपुर का जो किला है पश्चिमी सिंहभूम में है। इसका आंसर हो जाएगा पश्चिमी सिंहभूम। छब्बीस में देखिए जेतागढ़ का किला जो पश्चिमी सिंहभूम में अवस्थित है किस नदी के तट पर है? तो जेतागढ़ का जो किला है वैतरणी नदी के तट पर है। यहाँ पर बहुत लोग कंफ्यूजन कर सकते हैं स्वर्ण रेखा, लेकिन इसका आंसर हो जाएगा वैतरणी नदी। देखिए चक्रधरपुर की राजवाड़ी झारखंड के किस जिले में अवस्थित है? तो इसका आंसर है पश्चिमी सिंहभूम। अब हम लोग झारखंड के प्रमुख मंदिर को देखेंगे। देखिए बंसीधर मंदिर कहाँ अवस्थित है? तो बहुत ही फेमस क्वेश्चन है, इसका आंसर है गढ़वा। गढ़वा का एक जगह है नगर उटारी। तो बंसीधर मंदिर कहाँ है? गढ़वा में। देखिए देवाशीष महादेव मंदिर कहाँ अवस्थित है? तो झारखंड में देवाशीष महादेव मंदिर पलामू के जपला में अवस्थित है। उनतीस देखिए राम लक्ष्मण मंदिर कहाँ अवस्थित है? तो राम लक्ष्मण मंदिर कहाँ अवस्थित है? इसका आंसर हो जाएगा पलामू के बमडी ग्राम में। पलामू के बमडी ग्राम में। उग्रतारा मंदिर कहाँ अवस्थित है? प्रीवियस ईयर क्वेश्चन याद रखना है। तो उग्रतारा मंदिर कहाँ है? लातेहार में। इसका आंसर हो जाएगा लातेहार। देखिए वैद्यनाथ मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो वैद्यनाथ मंदिर का निर्माण गिद्धौर राजवंश के राजा पूरनमल ने कराया था। और वैद्यनाथ मंदिर है कहाँ? तो आप सभी को पता है कि देवघर में। लगभग लगभग स्टूडेंट इस क्वेश्चन को सॉल्व कर देंगे। वैद्यनाथ मंदिर कहाँ है? देवघर में है। बत्तीस देखिए युगल मंदिर और तपोवन कहाँ स्थित है? तो युगल मंदिर और तपोवन देवघर में है। कहाँ पर है? देवघर में।
बासुकीनाथ मंदिर का निर्माण एक हरिजन वासाकी ताती ने कराया था, कहाँ अवस्थित है? तो बासुकीनाथ मंदिर बहुत ही फेमस मंदिर है झारखंड में, और इसका निर्माण कहाँ, कौन सा जिला में? दुमका में किया गया। आगे हम लोग देखते हैं, बाराकोपा पहाड़ी में स्थित माँ योगिनी मंदिर जिसका निर्माण चारुशीला देवी ने कराया था, कहाँ स्थित है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा गोड्डा। बाराकोपा पहाड़ी में स्थित है माँ योगिनी मंदिर जिसका निर्माण किसने कराया? चारुशीला देवी ने, और कहाँ पर है? गोड्डा में है। भद्रकाली मंदिर कहाँ अवस्थित है? तो बहुत ही फेमस क्वेश्चन है और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। तो भद्रकाली मंदिर है चतरा में। देखिए, कोल्हुआ पहाड़ी पर स्थित कोलेश्वरी मंदिर झारखंड के किस जिले में अवस्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा चतरा में। कहाँ है? चतरा में। देखिए, कोल्हुआ पहाड़ किस धर्म का संगम स्थल है? तो कोल्हुआ पहाड़ जो है तीन धर्मों का संगम स्थल है, एक हिंदू, दूसरा बौद्ध और तीसरा जैन। तो इसका आंसर हो जाएगा इनमें से सभी तीनों। देखिए, निम्न में किस मंदिर का शिल्पकला असम के कामाख्या मंदिर से प्रभावित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर हो जाएगा छिन्नमस्तिका मंदिर। छिन्नमस्तिका मंदिर कहाँ है? रामगढ़ में। कहाँ है? रामगढ़ में। और किस नदी के तट पर है? इस ये भी क्वेश्चन बनता है, तो याद रखना है दामोदर और भेड़ा नदी। आगे क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। रामगढ़ में स्थित छिन्नमस्तिका मंदिर किस नदी के तट पर है? तो इसका आंसर हो जाएगा दामोदर और भेड़ा, कहीं कहीं भैरवी भी लिखा रहता है। आगे हम लोग देखते हैं। देखिए, महामाया मंदिर के संबंध में निम्न में कौन सा कथन सत्य है? तो हम लोग देखते हैं, इस मंदिर का निर्माण नागवंशी राजा गजघंट राय ने कराया था, बिल्कुल सही है। यह मंदिर गुमला में है, सही है। यह एक तंत्रिका पीठ है, सही है। और माँ काली की मूर्ति प्रतिस्थापित है, सही है। तो इनमें से सभी कथन सत्य है। इकतालीस में देखिए, टांगीनाथ मंदिर कहाँ अवस्थित है? तो टांगीनाथ मंदिर कहाँ है? गुमला में। याद रखना है, कहाँ है? गुमला में अवस्थित है। बयालीस में देखते हैं हम लोग, झारखंड में अंजन धाम मंदिर कहाँ है? तो अंजन धाम मंदिर ये भी कहाँ है? गुमला में। इसका आंसर हो जाएगा गुमला। वासुदेव राय मंदिर जिसे कभी जिसे कभी कभी हल्दी घाटी मंदिर भी कहा जाता है, झारखंड में कहाँ अवस्थित है? तो वासुदेव राय मंदिर कहाँ है? तो इसका भी आंसर हो जाएगा गुमला। कहाँ है? गुमला में। निम्न में कौन सा मंदिर रांची में स्थित नहीं है? तो रांची में बहुत सारा मंदिर है, तो जो प्रमुख मंदिर है तो याद रखना है जगन्नाथ मंदिर है, मदन मोहन मंदिर है और देवड़ी मंदिर, ये तीनों है रांची में। लेकिन रंकनी मंदिर रांची में नहीं है। कहाँ है? आगे हम लोग देखते हैं। रांची में स्थित जगन्नाथ मंदिर का निर्माण किस शासक के द्वारा कराया गया था? तो देखिए, जो शासक था नरेश राम शाह, याद रखना शासक का नाम है नरेश राम, लेकिन इसी के राजमहल में रहने वाला एक व्यक्ति था ठाकुर इनी शाह, इसने इस मंदिर का निर्माण कराया है। तो जगन्नाथ मंदिर का निर्माण ठाकुर इनी शाह ने कराया है। आगे हम लोग देखते हैं, लेकिन क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया शासक, तो इसका आंसर हो जाएगा नरेश राम, नरेश राम शाह।
सूर्य मंदिर रांची में किस स्थान पर अवस्थित है? तो सूर्य मंदिर बुंडू में। कहाँ है? बुंडू में। सैंतालीस नंबर देखिए, वेणुसागर मंदिर कहाँ अवस्थित है? तो वेणुसागर मंदिर कहाँ पर है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये पश्चिमी सिंहभूम में। देखिए, रंकनी देवी मंदिर कहाँ अवस्थित है? कुछ देर पहले हम लोग देखे रंकनी देवी मंदिर, तो इसका आंसर हो जाएगा पश्चिमी सिंहभूम। देखिए, शक्ति मंदिर कहाँ अवस्थित है? तो शक्ति मंदिर धनबाद में है। कहाँ है? धनबाद में। झारखंड धाम झारखंड में कहाँ अवस्थित है? तो झारखंड धाम मंदिर बहुत ही फेमस क्वेश्चन है और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, तो कहाँ पर है? गिरिडीह जिला में। इसका आंसर हो जाएगा गिरिडीह। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को शेयर कीजिएगा, चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.